नमस्कार, जय हिंद। मैं RUDNESH RAGHAV, उत्तर प्रदेश HDA DEFENCE ACADEMY। प्यारे बच्चों, हम जानेंगे सारी वो बातें कि जब आप एक अग्निवीर बन जाते हैं उसके बाद आपको क्या-क्या सुविधाएं मिलेंगी। जब आप आर्मी, AIRFORCE या NAVY में चले जाते हैं तो आप ग्रेजुएशन कर पाएंगे और क्या-क्या आपको सारी सुविधाएं मिलेंगी। आइए आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर कर दीजिए। प्यारे बच्चों, जैसे ही आप अग्निवीर स्कीम का एक हिस्सा बनते हैं तो सबसे पहले आपको चार साल के लिए नियुक्त किया जाएगा। चार साल की जो ये नियुक्ति होगी मेरे बच्चे, इसमें आपको हर महीने आपको पहली साल में तीस हज़ार रुपये सैलरी मिलेगी, जिसमें से थर्टी परसेंट डिडक्ट होकर के आपके पीएफ में जाएगा। अगर हम यूं कहें कि आपको जो नेट सैलरी आपके अकाउंट में जाएगी वो जाएगी इक्कीस हज़ार पहली साल में हर महीने, जिसके साथ अगली साल जो दूसरी साल होगी उसमें आपके अकाउंट में जो आएगी पच्चीस हज़ार आएगी, कट के कितने से तैंतीस हज़ार से। दूसरी साल की जो आपकी सैलरी होगी हर महीने की वो तैंतीस हज़ार होगी। तीसरे साल में जो होगी छत्तीस हज़ार पाँच सौ होगी और चौथे साल में होगी चालीस हज़ार। जो सैलरी है इसमें से थर्टी परसेंट डिडक्ट होकर के आपके पीएफ में जाता रहेगा। जब आप रिटायर्ड होके आओगे तो आपको दस लाख चार चार हज़ार रुपये आपके अकाउंट में सीधे एक मुश्त दिए जाएंगे और वो टैक्स फ्री होंगे। इधर बच्चे बात करते हैं कि रिटायर्ड होने के बाद में हमको क्या-क्या सुविधाएं मिलेंगी और ड्यूरिंग हमारी ड्यूटी के भी क्या-क्या सुविधाएं मिलेंगी। प्यारे बच्चे, जब आप ज्वाइन हो जाएंगे इंडियन AIRFORCE, NAVY या आर्मी, तो आपको वहाँ पर ग्रेजुएशन करने की भी अपॉर्चुनिटी मिलती है। अगर आप ग्रेजुएशन करना चाहते हैं तो सेना ने, भारतीय सेना, आर्मी, NAVY और AIRFORCE ने इग्नू यूनिवर्सिटी के साथ में अपना एक समझौता किया है, जिसमें आपको स्पेशल तरीके से ग्रेजुएशन कराई जाएगी। फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपके जो आप स्किल कर रहे हैं, वहाँ पर जो आप स्किलिंग ले रहे हैं उसका आपको फिफ्टी परसेंट मार्क्स दिया जाएगा और आगे आपका फिर रिटन एग्ज़ाम जो होगा इग्नू यूनिवर्सिटी के द्वारा, उसमें से आपको फिफ्टी परसेंट मार्क्स वहाँ से मिलेंगे। ग्रेजुएशन करने के साथ साथ आपको एक मिलेगा स्किल certificate. जिस भी प्रकार की आपको स्किल सिखाई जाती है आप वहाँ से उस स्किल को लेने के बाद सीधा प्राइवेट सेक्टर में आओगे तो यहाँ आकर के आपको गवर्नमेंट के साथ साथ प्राइवेट सेक्टर में भी बड़ी अपॉर्चुनिटी देखने को मिलेगी, क्योंकि आप उस समय पे well maintain, well discipline and well qualified and skilled person होंगे। इसी के साथ में पहली सुविधा है आपके लिए हार्डशिप अलाउंस। जो आपका हार्डशिप अलाउंस होता है वो आपको मिलेगा। दूसरे नंबर पे होता है यूनिफॉर्म, आपको यूनिफॉर्म फ्री मिलेंगी, आपको कैंटीन फैसिलिटी मिलेगी। जब से आप आर्मी के अंदर चले जाते हैं और चार साल के बीच में आपको कैंटीन सुविधा मिलेगी। और फिर है चौथे नंबर पे जो सबसे बड़ी सुविधा है वो है मेडिकल फैसिलिटी। प्यारे बच्चों, मेडिकल कार्ड जो आपको मिलेगा वो चार साल के लिए मिलेगा। शुरू में जितने भी टाइम आप शुरू के साल से लेकर के चार साल तक आप जब तक जॉब करोगे, आपको चार साल तक आपको ये मेडिकल फैसिलिटी आपको मिलेगी। साल में आपको 30 दिन की छुट्टी मिलेंगी। अगर आप बीमार पड़ जाते हैं, मेडिकल लीव चाहिए तो वो भी सुविधा आपके लिए वहाँ पर है, यानी आप मेडिकल लीव भी ले सकते हैं। चार साल की सर्विस के दौरान अगर आपकी मृत्यु हो जाती है तो उस समय आपको तकरीबन एक करोड़ रुपए के आसपास आपके परिवार को दिया जाएगा, जिसमें से चवालीस लाख रुपया गवर्नमेंट की तरफ से एक मुश्त आपको दिया जा, आपके परिवार को दिया जाएगा और 48 लाख रुपया जो आपका इंश्योरेंस करा के देती है भारतीय सरकार और अपनी भारतीय सेनाएं, उसका टोटल पैसा आपके अमाउंट जो है आपके परिवार को मिलेगा। और बची हुई जो आपकी ड्यूटी है, जो आपकी ड्यूटी का कार्यकाल है, उसका तमाम पैसा, तमाम निधि आपके परिवार को दी जाएगी। ड्यूटी के दौरान अगर आपको चोट लग जाती है, और चोट भी लगती है कैसी सीरियस मेजर प्रॉब्लम अगर आपके शरीर में हो जाती है, आप हैंडीकैप हो जाते हैं, तो आपको तब भी चवालीस लाख रुपया आपको मिलेगा, चवालीस लाख रुपया, और एक्स मैन का आपको दर्जा दिया जाएगा। रिटायर्ड होने के बाद आपको दस लाख चार हज़ार रुपये एक मुश्त मिलेगा, वो भी कैसे, बिना इनकम टैक्स के, यानी इनकम टैक्स फ्री आपको वो पैसा मिलेगा। इसके साथ इन्होंने और भी कई सारे नियम लगाए हैं। जब आप अग्निवीर बनते हैं तो आप चार साल तक तो शादी नहीं कर सकते, और चार साल के इस पीरियड में आप गवर्नमेंट जॉब को इसको छोड़ नहीं सकते। छोड़ सकते हैं, कुछ ही रेयर कंडीशंस हैं जिनमें आप इस जॉब को छोड़ सकते हैं, बाकी आप इस जॉब को नहीं छोड़ सकते। और 25% जो परमानेंट कैटेगरी में आएंगे बच्चे, मैं आपको बता दूं, चार साल आप जब वहां पे चार साल बिता लेते हैं उसके बाद आपको घर आना पड़ेगा। घर आने के बाद फिर आप फॉर्म अप्लाई करेंगे कि मैं भी 25% के लिए आगे अप्लाई करना चाहता हूं, तब आपका वो स्किल्स का जो पैमाना है, जो उनका स्केल है, जो उन्होंने पूरा साल आपके साथ चार साल में लगातार आपको उन्होंने आकलन किया, उस आकलन के बेस पे 25% लड़कों को आगे रिन्यू करेंगे। आर्मी जीडी में जो बच्चे दसवीं क्लास पास करके जाते हैं उन बच्चों को भी बारहवीं क्लास कराई जाएगी, और बारहवीं क्लास कराते समय पे उन बच्चों को करना बहुत आसान होगा। उसका मेन रीज़न क्या है, जैसे आप बारहवीं क्ला-, दसवीं क्लास करके आप इंडियन आर्मी में गए तो आपको मैं बता दूं पचास परसेंट जो मार्क्स हैं आपके वो तो केवल और केवल आपके स्किल और आपका जो डिसिप्लिन है वहाँ पर उसी के मिलेंगे, यानी फेल होना तो आपका बिल्कुल भी संभव नहीं है, आप फेल नहीं होंगे। उसके साथ पचास परसेंट आपके मार्क्स जो होंगे वो होंगे आपके रिटन एग्जाम के बेस पर। आपको जानकारी अच्छी लगी हो दोस्तों तक शेयर करें। मैं RUDNESH RAGHAV, HDA DEFENCE ACADEMY उत्तर प्रदेश। थैंक यू, जय हिंद।